Hello everyone, how are you? Today is Gattermann day. Gattermann day, Gattermann day का मतलब ये है कि आज का हमारा टास्क gattermann reaction को लर्न करना है कैसे भी। बहुत सिंपल रिएक्शन है। जिस तरह से प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको सैंडमेयर रिएक्शन बताई थी, same as it is with minor difference वही रिएक्शन है और याद करने में भी बहुत सिंपल है। तो देखते हैं क्या है, बहुत इजीली समझ में आ जाएगी अगर आपने मेरी सैंडमेयर की रिएक्शन देखी है तो, जो कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में कवर की है। तो देखो जरा मैंने क्या लिखा है। देखो बेंजीन के ऊपर N2Cl है, that is called benzene diazonium chloride, react कर रहा है Cu and HBr से। सैंडमेयर रिएक्शन में क्या था, CuCl था, क्यूप्रस क्लोराइड था। यहाँ पे सिर्फ Cu है, that is Cu powder, copper powder use होता है। सैंडमेयर में CuCl use होता है, गैटरमैन में Cu powder use होता है, और कोई डिफरेंस नहीं है कि पूरी रिएक्शन सेम है। देखो क्या हो रही है, बेंजीन के ऊपर N2Cl है, CuHBr से रिएक्शन कर रहा है तो क्या बनेगा, ब्रोमोबेंजीन बनेगा। अगर ये CuHCl से रिएक्ट करेगा तो ये बनेगा क्लोरोबेंजीन, और N2 क्या होता है, अलग होता है। अब देखो जरा रिएक्शन कैसे होती है। देखो सेम यही पहले एग्जांपल लेते हैं। बेंजीन के ऊपर क्या है हमारा N2Cl, और इसे क्या कहते हैं, बेंजीन, ये होता है डाइजोनियम और ये वाला टर्म होती है क्लोराइड। तो क्या नाम हो गया इसका, बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। दो तरह से रिएक्शन होती है। पहली रिएक्शन होती है हमारी CuHBr से, and Cu is copper powder, and जैसी ये रिएक्शन होगी क्या बनेगा हमारा, बनेगा bromobenzene, that is haloarene. Haloarene का तो पार्ट है ये, ये मैंने आपको प्रिपरेशन ऑफ हेलोएरिन में भी बताई है। तो क्या बन गया, ब्रोमोबेंजीन, और अलग हो जाता है इसमें N2। सिंपल रिएक्शन है। सेम रिएक्शन सैंडमेयर में भी होती है, बस यहाँ पे Br आ जाता है। But because this is Sandmeyer reaction so we will use copper powder. And अगर मुझे क्लोरोबेंजीन बनाना है तो क्या करूंगा मैं, कुछ नहीं करूंगा, कॉपर पाउडर ऐसा कैसे रहेगा, यहाँ ले लेंगे हम HCl, और HCl के साथ रिएक्ट करके क्या बना देगा, क्लोरोबेंजीन बना देगा। सिंपल रिएक्शन है, कोई डाउट है किसी को? अब बॉन्ड तो आपको पता चले गया होगा कौन सा ब्रेक हो रहा है। ये वाला बॉन्ड जो है, ये वाला बॉन्ड क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा, ये तो समझ में आ गया होगा। तो क्या बन रहा है इसमें, हेलो एरिन बन रहा है। कौन कौन से, ब्रोमोबेंजीन एंड क्लोरोबेंजीन। अगर बात करूं इसके प्रॉपर डेफिनेशन की तो क्या होगी, When benzene diazonium chloride reacts with copper powder with HBr or HCl, it forms bromobenzene or chlorobenzene respectively. मैंने लास्ट क्लास में भी बताया था कि मैं रिस्पेक्टिवली वर्ड क्यों यूज कर रहा हूँ, because HBr use करोगे तो ब्रोमोबेंजीन बनेगा, HCl use करोगे तो क्लोरोबेंजीन बनेगा। रिपीट करनी है, ओके सुनो फिर। When benzene diazonium chloride reacts with copper powder in the presence of HBr or HCl, it forms bromobenzene or chlorobenzene respectively. That's it. Any doubt? तो अब जब आपको इसकी प्रॉपर डेफिनेशन पता है तो आप इसकी प्रॉपर डेफिनेशन को याद करो। आज का पूरा दिन है आपके पास, No trick, no shortcut, no nothing, only pure hard work. इसी वजह से मैंने ये सीरीज डिज़ाइन करी है कि आपके पास इनफ टाइम हो इस रिएक्शन को याद करने के लिए और आप प्रॉपर तरीके से इसे याद करके कमेंट में लिख सको। लिखने का पर्पज़ इसलिए कह रहा हूँ कि आपको रिएक्शन लर्न रहेगी जब आप लिख दोगे तो। तो रिएक्शन को याद करो, कमेंट में लिखो, अपना और अपने पेरेंट्स का ख्याल रखो एंड बी हैप्पी।